Hello friends, welcome to SHFashionworld. So आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ ladies thumb socks. वो किस तरह से हम बनाते हैं वो इस वीडियो में लेकर के आई हूँ आपके लिए। और इसके लिए देखिए मैंने तीन कलर यहाँ पर यूज किए हैं। Thumb socks हैं ये, आप चाहे फोर नंबर आपका पाँव का साइज है या फाइव नंबर है या सिक्स नंबर है, आपको सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। सेम तरीके से आपको बनानी है, चाहे सेवन नंबर है आपका तो सेम तरीके से आपको ये बनानी है। फंदे हमारे इक्वल रहेंगे, आप थोड़े से बड़ा घटा भी सकते हो अपने हिसाब से। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, इसको हम सिलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस जुराब को हम सिर्फ बिना सिलाई किए हुए जो थंब बनते हैं वो उस तरह से हम इसको बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और देखिए मैं इसको थ्री कलर में बना रही हूँ। इससे पहले मैंने आपके साथ ये डिजाइन की वीडियो शेयर कर दी है, तो वो आप पहले देख लीजिए। इससे उसका लिंक देखिए ऊपर आपको आई बटन पे आ रहा होगा, वो आप सीख लीजिए पहले डिजाइन अच्छे से अगर आप सीखना चाहते हो। सो चलिए मैं इसको देखिए, मैं इसको बनाने के लिए तीन कलर का यूज कर रही हूँ। आप सिर्फ इसको सिंगल कलर में भी बना सकते हो, सिंपल भी आप बना सकते हो, कोई जरूरत नहीं है। अगर आप ये कलर, ये डिजाइन नहीं डालना चाहते तो आप सिंपल भी इसको बना सकते हो। बस वीडियो पूरी देखिएगा तभी आपको अच्छे से समझ में ये आएगा। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पर ग्रीन कलर लूंगी और ग्रीन कलर से हमने अपनी सिलाई के ऊपर सैंतालीस स्टिचेस लगा लेने हैं। इस तरह से देखिए हमने सैंतालीस स्टिचेस अपनी सिलाई में लगा लेने हैं। इस तरह से हम सिलाई में सैंतालीस स्टिचेस लगा लेंगे। तो देखिए सैंतालीस स्टिचेस लगाने के बाद हम क्या करेंगे, पहली रो Wrong Side से, रो वन Wrong Side से, ये हमारी उल्टी आएगी सारी, तो इसको हमने पूरा उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना है। पहली रो है Wrong Side है, ये हमारी उल्टी पड़ रही है, तो इसको हमने उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना है। तो पहली रो देखिए मैंने बना करके कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद हम यहाँ पर डिजाइन डालेंगे। जो डिजाइन मैंने आपको पहले सिखा दिया है वो डिजाइन उसके जो जिसका देखिए आई बटन पे मैंने लिंक दिया हुआ है ऊपर, उसको आप सीख सकते हो, या आप चाहे तो इसके बाद देखिए सीधा सीधा भी बना सकते हो। अगर आप इस डिजाइन को नहीं डालना चाहते तो आप सीधा सीधा भी बना सकते हो, ठीक है। तो डिजाइन अगर मैं इस वीडियो में बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं नहीं बता रही हूँ। आप अगर इस डिजाइन को सीखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पे लिंक आ रहा है, उस पर क्लिक करके आप इसको सीख सकते हो। अगर वो डिजाइन नहीं बनाना है तो उसके बाद देखिए आपने सीधी तरफ से सीधा बनाना है। इस तरह से भी सिंपल, अगर सिंपल बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाना चाहते हो तो सीधी तरफ से आपको सीधा बनाते जाना है।
इस तरह से सीधा बनाते जाना है और उल्टी तरफ से आपको उल्टा बनाते जाना है। Wrong side से आपको सारी रो उल्टी बनानी है और Right side से आपको सीधी बनानी है। अब बनाना कितना है वो मैं आपको बता दूं, जितना आपके पाँव का साइज है। पाँव को आपने एड़ी से आपने नापना है और अंगूठे से पीछे वाले हिस्से जहां से आपका अंगूठा स्टार्ट होता है वहां तक आपको उसको नाप के बना लेना है। इतना मतलब आपको इसको बना लेना है अपने पाँव के हिसाब से नाप करके। एड़ी से आपको नापना है, आगे जहां पर आपका अंगूठा स्टार्ट होता है वहां तक आपको इसको नाप लेना है। उतना पार्ट आपको बना लेना है। आप चाहे तो इस डिजाइन के साथ भी जो ऊपर आपको आ रहा है उसके साथ भी कंटिन्यू कर सकते हो, या आप चाहे तो सीधा सीधा और उल्टा उल्टा बना करके भी इसको कंप्लीट कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस डिजाइन के साथ बना लिया है, ये मैंने पहले से बना के रखा हुआ था। ये देखिए, तो इसका देखिए इस तरह से मैंने डिजाइन डाला है। उसके बाद जो दो दो सिलाई हम बीच में डाल रही थी, यहाँ पर मैंने चार सिलाइयां इसकी कर दी है ऊपर। और अब हम ये डिजाइन को यहीं पर ही स्टॉप कर देंगे। अब देखिए कितना मैंने बनाया है, ये मैं पाँव पे आपको नाप करके बताती हूँ इसको। तो यहाँ से देखिए हम इसको नापेंगे, ये देखिए यहाँ से जहां से हमारी एड़ी स्टार्ट होती है वहां से हम नापेंगे। ये देखिए अंगूठे तक, यहाँ जहां हमारा अंगूठा स्टार्ट हो रहा है वहां तक हमने इसको बना लेना है। इतना हिस्सा मैंने बनाया है, इतना ही आपको भी बना लेना है। अगर सीधा सीधा बनाना चाहते हो तब भी आपको इतना ही बनाना है, सीधी तरफ से सीधा और उल्टी तरफ से उल्टा। या आप चाहे तो सीधी सीधी भी बना सकते हो गार्टर स्टिच में, कोई कंपल्सरी नहीं है अगर आप इस डिजाइन को नहीं डालना चाहते। ठीक है, इतना आपने बना लेना है। अब उसके बाद देखिए हमने क्या करना, तो देखिए यहां पर हम सबसे पहले 27 फंदे उतार देंगे। ये देखिए इस तरह से उतारेंगे, दो चार छ आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस और एक ये सत्ताईस। सत्ताईस फंदे देखिए हमने इसमें निकाल दिए। यहाँ पर हमारे पास दूसरी तरफ बीस फंदे हैं और यहाँ पर हमारे पास सत्ताईस फंदे हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने इस तरफ हमारा अंगूठा निकलेगा एक जुराब में, ये हमने अंगूठे के लिए बीस फंदे यहाँ पर रखे हैं और यहाँ पर हमारे ये जो सत्ताईस फंदे हैं इनका हमने दूसरी टो वाला हिस्सा बनाना है। ठीक है, जो उंगलियों वाला दूसरी पाँव की उंगलियों वाला हिस्सा है वो हमने यहाँ पर बनाना है। तो अगर आप दूसरे पाँव की बनाओगे तो आपने पहले इस तरफ देखिए हमारा ये वाला अंगूठे वाला हिस्सा होगा, फिर आपने ट्वेंटी स्टिचेस इस तरह से पहले slip करने हैं। तो देखिए सत्ताईस फंदे हमने सिलाई से उतार दिए। अब हमने इस, इनको इस तरह से फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से करेंगे, Right side हमने अंदर की तरफ को कर देनी है, इस तरह से हम फोल्ड करेंगे इनको।
ये देखिए इस तरह से करेंगे। और अब एक और सिलाई हमने लेनी है और इसके अंदर हमने ये फंदे डालने हैं। तो पहले एक फंदा इस तरफ से डालेंगे और दूसरा फंदा इस तरफ से डालेंगे। फिर देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, एक फंदा इस तरफ से डालेंगे और एक फंदा इस तरफ से डालेंगे। दोनों तरफ से आपके फंदे बराबर डलने चाहिए, एक फंदा इस तरफ से और एक फंदा इस तरफ से। इस तरह से हमने सारे फंदे इस सिलाई के अंदर डाल लेने हैं। एक फंदा इस तरफ से डालना है और एक फंदा इस तरफ से डालना है। फंदे जो कुछ खुल रहे हैं उनको हम बाद में ठीक कर देंगे बुनाई करते हुए। ये देखिए इस तरह से हम ये सारे फंदे इस सिलाई में डाल लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने ये सारे फंदे इसके अंदर डाल लिए हैं। ये देखिए सारे इसके अंदर डाल लिए हमने। आप एक बार काउंट करके देख लीजिए कि आपके पूरे 27 स्टिचेस है या नहीं। अगर कुछ छूटे होंगे तो हम इनको बाद में पिक कर लेंगे। देखिए आप देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा अब हमने क्या करना है। यहाँ पर, यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए एक फंदा हम बनाएंगे, एक फंदा हमने उल्टा बनाना है। अब यहाँ पर देखिए ये पीछे वाला फंदा है, ये देखिए यहाँ पर ये पीछे वाला फंदा है, ये दूसरी तरफ का फंदा है, सीधा आपको दिख रहा होगा ये, तो इसको हम slip करेंगे। और ये आगे वाला फंदा है, ये देखिए ये आगे वाला फंदा है, इसको हम बनाएंगे, इसको हम उल्टा बनाएंगे। ये पीछे वाला फंदा है, यहाँ पर देखिए पीछे वाला फंदा है, तो इसको हमने slip करना है। और ये जो सामने वाला फंदा है, यहाँ पर आपको उल्टा दिख रहा होगा, इसको हमने बनाना है। ये पीछे वाला फंदा है, देखिए सीधा आपको दिख रहा है, इसको हमने उतारना है और एक फंदा उल्टा बनाना है। अब देखिए एक फंदा slip करेंगे और ये देखिए आपको उल्टा फंदा दिख रहा है, तो इसको हमने बनाना है। तो एक फंदा slip करेंगे और यहाँ पर देखिए आपको ये आगे वाला फंदा है, तो इसको हमने उल्टा बनाना है। यहाँ पर देखिए हमारा फंदा छूट गया है, तो इसको हमने पिक कर लेना है। इसको हम इस तरह से पिक कर लेंगे ऊपर। अब देखिए पिक करके इसको हमने slip कर लिया और ये देखिए यहाँ पर ये फंदा भी हमारा पीछे वाला फंदा है, इसको भी हमने slip कर लेना है, क्योंकि यहाँ से हमने फंदा उठाया नीचे से, तो ये दो हो गए। अब एक को उल्टा बना लेंगे आगे वाले फंदे को, पीछे वाला फंदा है देखिए इसको हम slip करेंगे और इस फंदे को उल्टा बनाएंगे। ये आपको इसी तरह से ही बुनाई करनी है, वरना फिर आपकी ये आपस में ज्वाइन हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये पीछे वाला फंदा है, इसको हम slip करेंगे, ये आगे वाला फंदा है उल्टा आपको दिख जाएगा, वो आपने उल्टा बनाना है। पीछे वाला फंदा है इसको slip करेंगे और आगे वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे। यहाँ पर देखिए पीछे वाला फंदा इसको slip किया, आगे वाले फंदे को उल्टा बना लिया, पीछे वाले फंदे को slip किया, आगे वाले फंदे को उल्टा बना लिया, ये पीछे वाले फंदे को slip किया और इस फंदे को उल्टा बना। अब दूसरी तरफ को आ जाइए, तो दूसरी तरफ में भी देखिए सेम वैसे ही हम करेंगे। अब ये एक फंदा देखिए हमने बनाया, पीछे वाले फंदे को जो अपनी तरफ को आपका है उसको आपने बनाना है। अब ये देखिए यहाँ पर हमारे इस फंदे को हम बनाएंगे, और ये पीछे वाला फंदा है, देखिए दूसरी तरफ का फंदा है, इसको हम slip करेंगे। जो सीधा दिख रहा है इसको हमने slip करना है और जो उल्टा दिख रहा है इसको हमने उल्टा बनाना है। यहाँ पर देखिए इसको slip करेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे, इसको slip करेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे, इसको slip करेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे, इसको slip करेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे। ये देखिए पीछे वाले फंदे को slip किया और आगे वाले फंदे को उल्टा बना लिया। ये देखिए, सो देखिए पीछे वाला फंदा हमने slip किया और इस फंदे को हमने उल्टा बना लेना है। एक फंदा slip किया और इसको उल्टा बना लिया। ये पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाला फंदा बनाएंगे। पीछे वाला फंदा slip करेंगे, जो सीधा दिख रहा है उसको slip करेंगे और फिर इसको उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए हमने इसी तरह से बनाना है ऊपर तक, ये उल्टा और ये slip किया क्योंकि ये पीछे वाला फंदा है। तो अब देखिए दूसरी तरफ को यहाँ पर फिर से टर्न हो जाएंगे। अब यही दो रो, यही दो रो बनाने का तरीका यही सेम रहेगा, यही दो रो हम बनाएंगे। और फिर से देख लीजिए यहाँ पर पहले हमने यही जो टो वाला हिस्सा है वही बनाना है। तो देखिए इसको हमने उल्टा बना लिया, धागा अपनी तरफ लाके इसको उल्टा बनाया। अब पीछे वाले फंदे को slip करेंगे और इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। पीछे वाले फंदे को slip करेंगे और इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। पीछे वाले फंदे को slip किया और इसको उल्टा बना लिया। पीछे वाले फंदे को slip किया और इसको उल्टा बना लिया। तो सेम इसी तरीके से हम बनाएंगे। देखिए कितना बनाएंगे, जब तक कि जो आपकी जो पाँव की जो छोटी उंगली है तब वहां तक आपकी लेंथ ना हो जाए ये, तब तक हमने यही सत्ताईस फंदे इसी तरह से बनाते जाना है। पीछे वाले फंदे को slip करना है और आगे वाले फंदे को बनाना है उल्टा। इस तरह से देखिए हम बनाते जाएंगे जब तक कि हमारे पास वो जो हमारी पाँव की छोटी उंगली है उस तक हमारी लेंथ ना हो जाए, तब तक हम इसी तरह से इसको बनाते जाएंगे। तो अब देखिए पाँव की छोटी उंगली तक मैंने इसकी बुनाई कर ली है। ये देख लीजिए यहाँ तक हमने इसकी बुनाई कर लेनी है। पाँव की छोटी उंगली से आपको नाप लेना है और वहां तक आपको इसकी बुनाई कर लेनी। मैंने यहाँ पर बुनाई कर ली है, इतनी आपको भी बुनाई कर लेनी है। और आपको ध्यान रखना है बुनाई करती बार कि कहीं भी आपका जो पीछे वाला वो आपकी बुनाई ना हो, जो पीछे वाला फंदा हम slip कर रहे हैं वो आपका बुनाई ना हो। अगर वो बुनाई हो जाएगा तो देखिए यहाँ से फिर आपका ऊपर नहीं आएगा, यहाँ से फिर आपका जुड़ जाएगा ये। तो ये इस बात का आपने ध्यान रखना है। अब देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे। अब इसके बाद देखिए जब तक जब आपका पाँव की उंगली तक हो जाए, फिर देखिए इस साइड से हम यहाँ से अब घटाना शुरू करेंगे। तो घटाने के लिए हम क्या करेंगे, तीन फंदे देखिए वन टू थ्री, तीन फंदों का हमने एक फंदा बनाना है।
देखिए तीन फंदों का एक फंदा बनाया। अब ये देखिए पीछे वाला फंदा है, इसको slip करेंगे, आगे वाला फंदा बनाएंगे, पीछे वाले फंदे को slip करेंगे, आगे वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे। अब ये रो हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। जो भी रिमेनिंग स्टिचेस हैं हमारे वो हमने इसी तरह से पीछे वाला फंदा slip करना है और आगे वाला फंदा बनाना है। इस तरह से हम इसको बना लेंगे। देखिए ये हमने बना लिया। तो अब नेक्स्ट लाइन पर आ जाइए। तो इसको हमने सेम ऐसे ही बनाना है, इसमें अभी कुछ भी नहीं घटाना है। इस रो को हमने फिर से पीछे वाला फंदा देखिए slip करेंगे और आगे वाला फंदा हम बनाएंगे। ठीक है, ये हमने बनाया था लास्ट में, इसको हम slip करेंगे। ये देखिए ये वाला फंदा हम बनाएंगे और पीछे वाला फंदा हमने slip करना है। इस रो को हम इसी तरह से बनाएंगे, इसमें हमने कुछ भी नहीं घटाना बढ़ाना है। अब देखिए नेक्स्ट लाइन पर आ जाइए। ये रो हमने बना ली ऐसे ही। अब यहाँ पर फिर से हमने एक के तीन तीन का एक फंदा बनाना है। इस साइड से हम हर बार घटाते जाएंगे, इससे हमारी देखिए उंगलियों की शेप आएगी। फिर यहाँ पर फिर से तीन का एक किया, अब फिर से देखिए पीछे वाले फंदे को slip करेंगे, आगे वाले फंदे को बनाएंगे, पीछे वाले फंदे को slip करेंगे, आगे वाले फंदे को बनाएंगे। इस रो को हम पूरा इसी तरह से बनाएंगे। अब पीछे वाला फंदा हमने slip करना है और जो फ्रंट वाला फंदा है वही हमने बुनाई करना है। अब नेक्स्ट सिलाई पर आ जाइए। तो यहाँ पर फिर से देखिए वैसे ही बनाएंगे इसको भी हम। देखिए ये हमने slip कर लिया। अब नेक्स्ट को बनाएंगे, पीछे वाला फंदा है इसको slip करेंगे। इसको पूरा हम इसी तरह से बनाएंगे, इस रो को पूरा। देखिए लास्ट का फंदा है, इसको हमने slip कर लिया। अब नेक्स्ट सिलाई पर आ जाइए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको शेप दिख रही होगी। अब हमारी जो उंगलियों की शेप इस तरह से आती है वो आने लग गई है। तो अब फिर से यहाँ पर तीन का एक करेंगे। हर बार हमने इसी तरफ तीन का एक करते जाना है। ये देखिए इस तरह से हम तीन का एक करेंगे। फिर से फिर फिर से वैसे ही बनाएंगे इस रो को। रिमेनिंग जो फंदे हैं आगे वाले फंदे को बनाएंगे और पीछे वाले फंदे को slip करेंगे। ये देखिए इस तरह से।
हम बनाएंगे। इसको slip किया और इसको उल्टा बनाया, इसको slip किया और इसको उल्टा बनाया। इस तरह से हम ये बना लेंगे। और इसके बाद आगे वाली रो भी हमने बना लेनी है, उसमें कुछ भी नहीं घटाना है। हर बार हमने इसी तरफ इसी रो में घटाना है। ये एक सिलाई हमारी सिंपल ही बनेगी, हर बार इस तरफ ही हम घटाएंगे। देखिए slip करेंगे, इसको उल्टा बना लेंगे। तो अब देखिए पिछली रो मैंने बना ली। अब यहाँ पर फिर से हमने देखिए यहाँ पर फिर से हमने तीन का एक फंदा बनाना है। ये देखिए यहाँ पर फिर से हमने तीन का एक बना लिया। अब फिर से वैसे ही इसको बनाएंगे। जो रिमेनिंग स्टिच हैं उनको हमने देखिए आगे वाले फंदे को बनाना है और पीछे वाले फंदे को slip करना है, इस बात का ध्यान रखना है। और आगे वाली रो भी हम बना लेंगे, पीछे वाले फंदे को बनाएंगे और आगे वाले फंदे को slip करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम फिर से तीन का एक करेंगे, पीछे वाली रो हमने सिंपल बनानी है और यहाँ पर फिर से हमने तीन का एक करना है। हर बार सिर्फ इसी रो में हमने घटाने हैं ये। और फिर से वैसे ही बनाएंगे, पीछे वाले फंदे को slip करेंगे और आगे वाले फंदे को बनाएंगे। इस तरह से आप बना लीजिए इसको और आगे वाली रो भी इसी तरह से बना लीजिए, उसमें कुछ भी नहीं घटाना है। अब देखिए हम नेक्स्ट सिलाई पर हैं, तो यहाँ पर फिर से हम एक बार तीन का एक करेंगे। ये लास्ट टाइम हम तीन का एक कर रहे हैं। ये देखिए तीन का एक किया, फिर फिर से वैसे ही पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाले फंदे को बनाएंगे। ये रो हम इसी तरह से बना लेंगे और आगे वाली रो भी हम इसी तरह से बना लेंगे। पीछे वाले फंदे को slip करना है और आगे वाले फंदे को बनाना है। तो इस तरह से हम ये, तो अब देखिए मेरे पास ये फिफ्टीन स्टिचेस रह गए हैं घटाते हुए हम जो गए सताईस फंदों में से, तो अब हमारे पास ये पंद्रह फंदे ही रह गए हैं। तो अब हमने देखिए इन तीन फंदों का एक फंदा बनाना है। इसी तरफ से आपको घटाने हैं जिस तरह से हम घटा रहे हैं। तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, इसको वापिस से इस सिलाई में डालेंगे। अब हम ये पूरे फंदे बंद कर देंगे, फिर वापस से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। इस तरह से देखिए फिर से इसको वापस से सिलाई में डालेंगे और इन तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे। सारे फंदे हम इसी तरह से बंद कर देंगे। देखिए लास्ट में भी हमने तीन फंदों का एक फंदा बना लेना है और इस फंदे को फिर से एक बार बनाएंगे और फिर धागे को कट कर लेंगे।
कि धागे को हमने कट कर लेना है और इस धागे को बाद में हम नीचे जैसे ले जाके, तो यहाँ पर देखिए हमारी ये उंगलियों की शेप यहाँ पर देखिए आ गई है। ये देखिए छोटी उंगली से इस तरह से हमारी शेप आ गई है। अब हमने इस तरफ अंगूठा बनाना है। अब इस तरफ अंगूठा बनाएंगे तो फिर से वैसे ही करेंगे। देखिए इस सिलाई से सारे फंदे उतार देंगे, या मैं आपको एक और तरीका बताती हूँ। इस तरह से अगर इस तरह से आपके फंदे छूट जाते हैं तो फिर एक और तरीका आपको बताऊंगी। यहाँ पर देखिए मेरे पास ये ट्वेंटी स्टिचेस हैं, तो इनको हमने दस फंदे इस सिलाई में डाल देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर दस फंदे सिलाई में डाल दिए हैं, दस फंदे हमारे इस सिलाई में हैं। आप अंगूठे के लिए देखिए इससे कम फंदे भी रख सकते हो, आप अठारह फंदे भी रख सकते हो, आप सोलह फंदे भी यहाँ पर रख सकते हो, जो अंगूठा हमारा आएगा। तो अब इसके इसके बाद हमने क्या करना है, इसको देखिए इस तरह से करना है। देखिए हम इनको फोल्ड कर देंगे, इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, अब हमने एक और सिलाई लेनी है, इसमें हमने फंदे को डालना है। तो एक फंदा देखिए हम इस सिलाई से डालेंगे और एक फंदा दूसरी सिलाई से डालेंगे। एक फंदा हम इस सिलाई से डालेंगे और एक फंदा पीछे वाली सिलाई से डालेंगे। तो दोनों तरह से हमने बराबर ये फंदे डालने हैं, एक फंदा इधर से और एक फंदा दूसरी सिलाई से। इस तरह से हम पूरे ये बीस फंदे इस सिलाई के अंदर शिफ्ट कर देंगे। तो इस तरह से देखिए हमने एक सिलाई के अंदर ये पूरे बीस फंदे डाल लिए। एक फंदा हमने एक सिलाई से डाला, एक फंदा दूसरी सिलाई से डाला। अगर इस तरीके से नहीं डालना चाहते तो मैंने एक और तरीका आपके साथ शेयर कर दिया है, जिसमें हमने पहले ये वाले फंदे डाले थे, हम डबल करेंगे और फिर इधर उधर से फंदे डालते जाएंगे। तो अब देखिए उसके बाद हम यहाँ पर धागा ज्वाइन करेंगे, अंगूठा हम ये बनाएंगे। तो अब यहाँ से हम धागे को ज्वाइन करेंगे। अब देखिए ये आगे वाला फंदा है, यहाँ पर देखिए आगे वाला फंदा है, तो इसको हम बनाएंगे इस तरह से, हम इसको बना लेंगे उल्टा। उल्टा हमने बना लिया। अब देखिए पीछे वाला फंदा है, इसको हमने slip करना है, आगे वाले फंदे को बनाना है और ये पीछे वाला फंदा है, इसको slip करेंगे। आगे वाले फंदे को बनाएंगे और पीछे वाले फंदे को slip करेंगे। इसी तरह से हम बना लेंगे। देखिए ये पूरा आगे वाले फंदे को हमने बनाना है जो सामने दिख रहा है। यहाँ पर देखिए ये आपको पीछे वाला फंदा है तो इसको हम slip करेंगे, ये आपको आगे वाला फंदा है, इसको हमने बुनाई करना है और ये हमने उल्टा ही बनाना है। ये देखिए इस तरह से हम बना लेंगे ये पूरा।
पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा बना लिया। अब ये पीछे वाला फंदा है तो इसको हमने slip करना है। अब दूसरी सिलाई पे आ जाइए और फिर से वैसे ही बनाएंगे, सेम तरीका रहेगा हमारा। अब यहाँ पर देखिए आगे वाला फंदा है, इसको हमने उल्टा बनाना है, इसको हम उल्टा बनाएंगे। और ये देखिए पीछे वाला फंदा है, इसको हम slip करेंगे। तो यही दो रो हमने बनाते जाना है। देखिए आगे वाले फंदे को हमने बनाना है और पीछे वाले फंदे को हमने slip करना है। तो इस तरह से हम बना लेंगे। ये कितना हम बनाएंगे, ये हम बनाएंगे देखिए लगभग इसकी 15 टू 16 रोज आप बना लीजिए। आपने अंगूठा जितना आपका है उतने आप उसको नाप करके बना लीजिए। फिर मैं आपको बताती हूँ आगे हमने क्या करना है। पहले आप इसकी बुनाई कर लीजिए। 15 या 16 रोज तक यही रो वन और रो टू हम बनाएंगे। सेम प्रोसीजर से आगे वाले फंदे को हमने बनाना है और पीछे वाले फंदे को हमने उतारना है। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर देखिए इसकी बुनाई कर ली है और अब हम इस तरफ से नाप करके भी इसको बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ तक मेरा हो गया है। थोड़ा सा जब इसका तीन चार सिलाइयां रहे वहां तक आपने इसको बना लेना है, ठीक है। इस तरफ अगर आप ये पहले बना रहे हो, अगर अंगूठा पहले बना रहे हो, जैसे दूसरे पाँव का बनाएंगे तो अंगूठा पहले बनेगा इस तरफ को, तो उसकी फिर आपने देखिए 15 टू 16 रोज आपने बना लेनी है। अब यहाँ पर देखिए उसके बाद हम क्या करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन फंदों का देखिए हमने यहाँ पर एक फंदा बना लेना है। तीन का एक बना लिया और फिर से वैसे ही पीछे वाला फंदा slip करेंगे, आगे वाला फंदा बनाएंगे, पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाला फंदा बनाएंगे। ये पूरी रो हमने इस तरह से बनानी है। देखिए इस तरह से पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाला फंदा बनाएंगे। पीछे वाला फंदा है तो इसको slip कर लिया। अब यहाँ पर फिर से हमने तीन फंदों का एक फंदा बनाना है। इस बार हम दोनों तरफ से फंदे घटाएंगे, दोनों तरफ से हमने फंदे कम करने हैं तभी हमारे अंगूठे की शेप आएगी। तीन फंदों का एक किया, फिर फिर से देखिए यहाँ पर पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाला फंदा बनाएंगे। ये लास्ट तक हम इसी तरह से करेंगे, पीछे वाला फंदा slip करेंगे और आगे वाला फंदा बनाएंगे। देखिए लास्ट फंदा इसको हमने slip कर लिया। अब यहाँ पर फिर से हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से एक बार इधर भी, इधर से भी हमने तीन फंदों का एक बनाना है, तो दूसरी तरफ से भी यहाँ से भी हमने तीन फंदों का एक फंदा बनाना है। ये देखिए इस तरह से तीन फंदों का एक फंदा बना लिया, फिर फिर से पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा बना लिया, पीछे वाला फंदा slip किया और आगे वाला फंदा बना लिया। इस तरह से बना लेंगे।
देखिए आगे वाला फंदा है, इसको हमने बना लेना है। लास्ट का फंदा slip करेंगे। अब इस तरफ आ जाइए। अब यहाँ पर फिर से हमने तीन फंदों का एक फंदा बनाना है। यहाँ पर फिर से तीन फंदों का एक फंदा बनाया और फिर से पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा बना लिया। इस तरह से ये रो बना लेंगे। पीछे वाला फंदा slip और आगे वाला फंदा बनाएंगे। लास्ट का फंदा slip कर लेंगे क्योंकि ये पीछे वाला आगे पीछे वाला फंदा है। तो अब यहाँ पर फिर से हमने तीन फंदों का एक फंदा बनाना है। देखिए तीन फंदों का एक फंदा बनाया। अब फिर से पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा उल्टा बना लिया। पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा उल्टा बना लिया। पीछे वाला फंदा slip किया, आगे वाला फंदा उल्टा बना लिया। लास्ट का फंदा slip कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको शेप दिख रही होगी। अब यहाँ पर हमने पूरे फंदे ये बंद कर लेने हैं। ठीक है, ये जो हमारे पास रिमेनिंग स्टिचेस है देखिए तीन छः और ये टेन स्टिचेस मेरे पास अब बचे हैं, तो इनको हमने तीन तीन फंदों का एक एक फंदा करके सारे फंदे अब ये क्लोज कर देने हैं। ये देखिए वापस से इसको सिलाई पर डालेंगे, फिर इन तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे। वापस से सिलाई में डाला और तीन फंदों का एक फंदा बना लिया। वापस से सिलाई में डाला। अब यहाँ पर देखिए चार फंदे हैं तो चारों को हमने एक फंदा बना लेना है। इसकी एक बार फिर से बुनाई करेंगे और इसको फिर धागे को थोड़ा सा लंबा काट के कट कर देंगे। तो इस तरह से देखिए ये हमने बना ली है। ये देखिए ये हमारे अंगूठे और यहाँ पर बन गई। अब ये जो धागे हैं इन्हें हम थोड़ा सा नीचे ले जा करके थोड़ा सा नीचे ले जाएंगे ताकि हमारे कोई भी एक्स्ट्रा धागे बाहर ना दिखे। इनको इस तरह से सुई में डाला और ये देखिए यहाँ पर जो आपको फंदे दिख रहे हैं इनसे हम थोड़ा सा इस तरह से पिरोएंगे इनको और थोड़ा सा नीचे इस धागे को ले जाएंगे। देखिए इस तरह से फिर आपके धागे बाहर नहीं दिखेंगे और इनको कट कर लेंगे। ये सारे धागे हमने इसी तरह से अंदर डाल देने हैं। देखिए तो अब देखिए एक्स्ट्रा धागे मैंने यहाँ पर कट कर लिए हैं। अब हमने देखिए अपनी जुराब को सिलना है तो इस तरह से रखना है। देखिए यहाँ से हमारी ये वाला हिस्सा एड़ी का होगा। यहाँ से हम पहले इधर तक इसकी सिलाई करेंगे, ऊपर से यहाँ तक हम इसकी सिलाई करेंगे, या यहाँ से यहाँ तक पहले आप इधर से भी स्टार्ट कर सकते हो, इधर तक तक हम सिलाई कर लेंगे वो किसी भी स्टिच से। अब देखिए मैं इस तरह से इसको सिलाई करूंगी, एक धागा यहाँ से पकड़ूंगी और एक दूसरी तरफ से पकड़ूंगी। नीचे से मैं सिलाई इसको करना स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ से देखिए कैसे भी आप इसको सिल सकते हो।
ये देखिए इस तरह से एक धागा इधर से और एक धागा इधर से, इस तरह से हम इसकी सिलाई कर लेंगे। ऐसे हम देखिए यहाँ से इधर तक इसकी सिलाई कर लेंगे पहले। तो अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमने इसकी सिलाई कर ली है। अब यहाँ पर हम तीन चार टांके देंगे। एड़ी वाला हिस्सा हमने सिल लिया है, यहाँ पर हमने तीन चार टांके देने हैं और फिर अपने धागे को कट कर लेना है। यहाँ से हमने फिर इसको कट कर लेना है। नीचे जैसे ले जाकर हमने अपने धागे को, कि आपका पाँव अच्छे से आ रहा है या नहीं, उतना ही आपको इसकी सिलाई करनी है। आगे से भी हम यहाँ से इसकी सिलाई स्टार्ट करेंगे इधर तक। तो देखिए यहाँ से हम इसकी सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। एक धागा इधर से पकड़ेंगे और एक, एक इधर से पकड़ेंगे। इस तरह से हम इसकी सिलाई करेंगे। अब देखिए यहाँ से हमने इसको सिलना स्टार्ट किया है। अब इधर एक बार आपको अपना पाँव पहन के देख लेना है कि कितना आपको टाइट आ रहा है, तो वहां तक आपने इसकी सिलाई कर लेनी है। जैसे मैं लगभग यहाँ तक इसकी सिलाई करूंगी, यहाँ पे फिर हमने इसको लॉक कर देना है यहाँ तक सिलाई करते हुए, ठीक है। यहाँ से पीछे से अब आपको नहीं सिलना है, सिर्फ आगे से ही इसकी सिलाई करनी है। सो अब देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई कर ली है। ये वाला हिस्सा हमारा खुला रहेगा जिसे हम पाँव अंदर डालेंगे, ठीक है। अब हम इसको सीधी तरफ को पलटेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको सीधी तरफ को पलटना है। तो देखिए इस तरह से पलटाने के बाद हमारी जुराब देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बनी है ये। और ये देखिए अब मैं आपको उसको पहन के भी दिखाती हूँ। देखिए जब आप दूसरी तरफ की बनाओगे, दूसरे पाँव के बनाओगे, तब आपने अंगूठा दूसरी तरफ को बनाना है। ये हमारी लेफ्ट साइड की बनी, Right side की तरफ को आपने पहले अंगूठा बना लेना है, फिर उसके बाद आपका ये बनेगा। ठीक। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको पहन के भी आपको दिखा दिया है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी बनी है ये। सो I hope आपको पसंद आई होगी। कैसी लगी वीडियो प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा और आप भी इस तरह से बनाइएगा जरूर। और thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ।